नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। तो दोस्तों, आप सभी का आपके अपने channel nikhilminhasacademy himachalpradesh में हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता है, पिछले कल यानी कि 19 जुलाई 2020 को Himachal Pradesh diploma in elementary education यानी कि जेबीटी का एग्जाम हो चुका है। दोस्तों, जेबीटी के एग्जाम के लिए लगभग 21,000 विद्यार्थियों ने आवेदन किया था, लेकिन दोस्तों परीक्षा केंद्र में केवल 18,000 विद्यार्थी ही पहुंच सके थे। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दूं, परीक्षा करवाने के लिए हिमाचल प्रदेश सरकार ने 140 परीक्षा केंद्र बनवाए थे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि Himachal Pradesh diploma in elementary education JBT की कट ऑफ क्या रहेगी। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि रिजल्ट कब आ सकता है और काउंसलिंग कब करवाई जाएगी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिएगा, ताकि दोस्तों कोई भी लेटेस्ट अपडेट आए तो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे साल 2019 की। तो दोस्तों, साल 2019 में 4 अगस्त 2019 को जेबीटी का एग्ज़ाम हुआ था। दोस्तों, उसके बाद 27 अगस्त 2019 को रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया था। HP boss Dharamshala expected to declare Himachal Pradesh diploma in elementary education common entrance test exam 2020 on August 2020। यानी कि दोस्तों, हिमाचल प्रदेश सरकार लगभग अगस्त 2020 में जेबीटी का रिजल्ट निकाल सकती है। दोस्तों, साल 2018 में 18,044 बच्चों ने परीक्षा के लिए आवेदन किया था, लेकिन दोस्तों परीक्षा केंद्र में केवल 16,800 बच्चे ही अपीयर हुए थे। Finally, out of 16,800 candidates, only 4,931 aspirants are able to clear Himachal Pradesh Diploma in Elementary Education in previous year. From this figure, we can observe that there is huge competition among aspirants. यानी कि दोस्तों 16,800 छात्रों में से केवल 4,931 बच्चे ही एग्जाम को क्लियर कर सके थे। दोस्तों, ये आपके सामने Himachal Pradesh diploma in elementary education JBT की साल 2019 से 2021 के सेशन के लिए छात्रों की मेरिट लिस्ट है। दोस्तों, यह मेरिट लिस्ट जनरल, एससी, एसटी और ओबीसी के छात्रों के लिए है। दोस्तों, ये उन छात्रों की मेरिट लिस्ट है जिन्हें सितंबर 2019 में काउंसलिंग के लिए बुलाया गया था। दोस्तों, यह merit list Himachal Pradesh board of school education Dharamshala ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर रिलीज की है। दोस्तों, साल 2019 में जनरल कैटेगरी के धनंजय ठाकुर ने 85 नंबर लेकर जनरल कैटेगरी में टॉप किया था। अगर दोस्तों हम बात करें एससी और ओबीसी कैटेगरी की, तो दोस्तों एससी कैटेगरी में पंकज कुमार जी ने 82 नंबर लेकर एससी कैटेगरी में टॉप किया था, जबकि दोस्तों ओबीसी कैटेगरी में दीक्षा चौधरी जी ने 81 नंबर लेकर ओबीसी कैटेगरी में टॉप किया था।
दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दूं, साल 2019 में सभी छात्रों की काउंसलिंग 12 सितंबर 2019 से लेकर 23 सितंबर 2019 के बीच हुई थी। तो दोस्तों, साल 2020 में भी Himachal Pradesh board of school education Dharamshala से उम्मीद लगाई जा सकती है कि अगस्त में जेबीटी का रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा और सितंबर में काउंसलिंग करवा दी जाएगी। अगर दोस्तों हम बात करें जेबीटी के लिए गवर्नमेंट सीट्स की, तो दोस्तों साल 2018 में मंडी जिले के लिए 200, शिमला के लिए 200, लाहौल स्पीति के लिए 50, कांगड़ा के लिए 200, चंबा के लिए 200, कुल्लू के लिए 200, सिरमौर के लिए 200, बिलासपुर के लिए 150, हमीरपुर के लिए 150, किन्नौर के लिए 50, ऊना के लिए 50, जबकि सोलन जिले के लिए 150 सीट्स थी। कुल मिलाकर दोस्तों HIMACHAL pradesh में साल 2018 में जेबीटी के लिए गवर्नमेंट सीट्स लगभग 1800 थी। लेकिन दोस्तों अगर हम बात करें साल 2020 की, तो दोस्तों साल 2020 में HIMACHAL pradesh में जेबीटी के लिए गवर्नमेंट सीट्स लगभग 1900 से ज़्यादा ही होंगी। चलिए दोस्तों जानते हैं कि Himachal Pradesh diploma in elementary education 2020 के लिए पास होने के लिए मिनिमम कितने नंबर चाहिए होंगे। तो दोस्तों जनरल कैटेगरी के लिए 50%, यानी कि दोस्तों 100 में से जिस विद्यार्थी को 50 नंबर होंगे वही पास कहलाया जाएगा। दोस्तों रिजर्व कैटेगरी के लिए, रिजर्व कैटेगरी में ओबीसी, एससी, एसटी उनके लिए 45%, यानी कि दोस्तों 100 में से 45 नंबर पास होने के लिए चाहिए, जबकि दोस्तों स्पोर्ट्स पर्सन के लिए 35%। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूं, स्पोर्ट्स में सिर्फ स्टेट और नेशनल लेवल का ही सर्टिफिकेट काउंट होगा, डिस्ट्रिक्ट या फिर कोई अदर सर्टिफिकेट काउंट नहीं होगा। चलिए दोस्तों मेरिट लिस्ट का क्राइटेरिया जान लेते हैं। तो दोस्तों नंबर वन पॉइंट है, merit list will be prepared based on the total marks acquired in common entrance test, यानी कि दोस्तों मेरिट लिस्ट एंट्रेंस टेस्ट में जितने नंबर आएंगे उसके हिसाब से ही बनाई जाएगी। दोस्तों अगला पॉइंट है कि अगर दो बच्चों के टेस्ट में बराबर नंबर आते हैं तो उसी बच्चे को मेरिट लिस्ट में रैंक मिलेगा जो बच्चा ज़्यादा आयु का होगा। दोस्तों अगले पॉइंट में बताया गया है, the inter merit list of distinguished sports person shall be prepared as per the criteria as mentioned at ten supra, यानी कि दोस्तों स्पोर्ट्स पर्सन की मेरिट लिस्ट का क्राइटेरिया HP बॉस की ऑफिशियल वेबसाइट पे प्रोस्पेक्टस पे नंबर टेन सुपरा पे बताया गया है, आप वहाँ पे उसको ऑफिशियली चेक कर सकते हैं। दोस्तों लास्ट क्राइटेरिया में लिखा गया है, there shall be no personal interview for selection of candidates, यानी कि दोस्तों Himachal Pradesh diploma in elementary education JBT के एग्जाम के बाद कोई भी पर्सनल इंटरव्यू नहीं होगा, लेकिन दोस्तों आपको काउंसलिंग के लिए कॉलेज में बुलाया जा सकता है। चलिए दोस्तों अब Himachal Pradesh diploma in elementary education JBT 2020 के लिए एक्सपेक्टेड कट ऑफ देख लेते हैं। तो दोस्तों गवर्नमेंट सीट के लिए जनरल कैटेगरी के लिए 77 प्लस, ओबीसी कैटेगरी के लिए 72 प्लस, एससी कैटेगरी के लिए 68 प्लस और एसटी कैटेगरी के लिए 66 प्लस हो सकती है। दोस्तों जैसे ही HP बॉस की ऑफिशियल साइट से कोई भी जेबीटी से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट आएगा मैं आपको इस चैनल पर नोटिफाई कर दूंगा। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिएगा। Thanks for watching friends, stay home stay safe, जय हिंद।